Welcome to our channel Aarti Jhappi. सूरज निकल रहा है और हम जा रहे हैं पट्टी अमृतसर के पास। मम्मी, मैं, चीकू बहन और बुआ जिन्हें मैं दीदी बोलती हूँ और जस्सी, हम सब मिलके जा रहे हैं पट्टी। अब हम सवारियाँ पट्टी क्यों जा रही हैं, इसका एक रीज़न है। कल रात गिन्नी बहन का फ़ोन आया, वो रही थी रो। अब अगर बहन रोए तो बहनें क्या करेंगी? हम बहनें निकल चुके हैं सुबह पट्टी की तरफ़। उसकी जो दादी सास थी ना, वो भगवान जी के पास चली गई हैं। ये एक ही बहन है जो हमसे थोड़ा दूर रहती है, वरना हम सब तो दिल्ली में ही रहते हैं। मुझे फ़िक्र हो गई तो हम सब निकल लिए। अब दिल्ली से पट्टी है साढ़े चार सौ किलोमीटर तो हमें साढ़े चार सौ किलोमीटर जाके और वापस आना है। हमारा छोटा सा चीज़ू रहा है, सो जस्सी है मोबाइल देखने में बिज़ी। अब इतना लंबा सफ़र है, करे क्या बैठे बैठे सबके सब। तो मैं आपको बताती हूँ हमने टाइम पास कैसे किया सफ़र में। मम्मी शुरू हुई सबसे पहले कि अरे मैं ना अपने एक जोड़ी कपड़े और भी लेकर आई हूँ। पीछे से चीकू बोली, हाँ हाँ दीदी, मैं भी अपने एक जोड़ी और कपड़े लेकर आई हूँ। मैंने सोचा, मैंने कहा यार हम पार्टी में जा रहे हैं या वहाँ हम शौक मनाने जा रहे हैं, वहाँ हम सीरियस उसमें जा रहे हैं काम में, और ये सब अपना वो डिस्कस करें। खाना तो ये इतना लेकर आए थे दीदी और मम्मी मिलके कि बस हम जैसे चार पाँच दिन के लिए निकल लिए हों। अब मिक्कू माऊ संदीप तो घर पर हैं, तो मेरे को तो रात तक हर हाल में वापस आना था, वरना माऊ का तो बिल्कुल मन नहीं लगेगा। पर बहनों का प्यार भी ऐसा होता है ना कि रुका नहीं जाता। अगर कोई बहन रो के फ़ोन कर देना तो बस फिर घर नहीं रुक सकते। अब मच्छर भी खा रहे हैं हमें। हम ना थोड़ी देर पहले एक जगह रुके थे, वहाँ पे गाड़ी में मच्छर घुस गए। अगर आपको पता है कि गाड़ी से मच्छरों को कैसे भगाया जाए तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। इंडिया के हाईवे इतने मस्त बना दिया ना, ऐसा लगता है कि हम फॉरेन में घूम रहे हैं और इन पर ड्राइव करने का अलग ही एक मज़ा है। मैं कर रही हूँ फ्रंट मिरर एडजस्ट, क्योंकि रात को संदीप लेके गए थे गाड़ी। अब मेरे को नज़र नहीं आ रहा, मैं सोच रही चक्कर क्या है, मुझे नज़र क्यों नहीं आ रहा है। ये है वो मेरी बहन जिसके एक फ़ोन पे और इसके रोने पे हम यहाँ पहुँच गए हैं। मेरी बहन को पता है कि एक बार दीदी को अगर रो के फ़ोन कर दिया तो दीदी ने हर हाल में पहुँच ही जाना है हमारे पास। अब शोक सभा में गए थे ना तो फ़ोटोज़ ज़्यादा नहीं खींच सकते थे। अब हम वापस चल दिए हैं पट्टी से। एक हुआ फ़नी सीन, जैसे हम उनके घर से बाहर निकले, दीदी को हो गया बीपी लो। कह रही अरे भाई मेरे को तो कुछ खाना पड़ेगा तेज़ नमक का। उन्होंने वहीं से पट्टी से लिए समोसे, मम्मी आगे बैठ के खा रही हैं, दीदी पीछे बैठ के। हमने पूरे रास्ते खा पी के सिर्फ टाइम पास करा है और कुछ नहीं करा हमने पूरे रास्ते। देखो समोसा सिर्फ एक ही बंदे की प्लेट में कैप्चर हुआ है। सबका किसी का शुगर लो, किसी का बीपी हाई, तो इन्होंने समोसे और मीठा वहीं से लेके चले हैं। समोसे खाने के बाद अब हम हाईवे पे चढ़ चुके हैं मेन पे। अब हुआ सबका नींद का सिलसिला शुरू, क्योंकि सब सुबह तीन बजे के उठे हुए हैं, चार बजे हम दिल्ली से निकले ही थे। अब सबके आपस में सर भिड़ रहे हैं पीछे। जैसे किसी की भी आंख खुलती है तो इतनी तेज़ मेरे ऊपर चिल्लाता है, अरे कहाँ पहुँच गए हम। चीकू बहन ने कैप्चर करे हैं रोड साइड पिंक फ्लावर्स, जो कि रोड को बना रहे थे बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। और हाँ, जो भी उठता है ना वो एकदम से चिल्ला के बोलता है अरे कहाँ आ गए। उन्हें लग रहा है कि मैं तो नहीं सो गई हूँ, इसलिए सब मेरे को चेक करने के लिए। मुझे ड्राइव करना है बहुत ज़्यादा पसंद।
नींद तो नहीं आ रही थी, पर हाँ थोड़ी थोड़ी थकान हो रही थी। आज मैंने 900 किलोमीटर ड्राइव करा 14 आवर्स के अंदर। रात को साढ़े बारह बजे पहुँच गए हम घर और ये है मेरा प्यारा सा चीज़ू।
Thanks for watching our videos. Subscribe our channel for more videos.